टमाटर की फसल यदि आप लेते हैं तो टमाटर की नर्सरी डालने से लेकर के और फल आने तक कोई ना कोई रोग लगता ही रहता है और उसके तरह तरह के उपाय भी किए जाते हैं। ये उपाय बहुत से भाई रासायनिक तरीके से करते हैं, बहुत से भाई जैविक तरीके से करते हैं, लेकिन जब टेम्परेचर कम होता है यानी मौसम ठंडा हो जाता है, आर्द्रता अधिक आ जाती है वातावरण में, तो इस समय कुछ ऐसे रोग लग जाते हैं जो हमारी फसल टमाटर की जो है उसको बिल्कुल बर्बाद कर सकते हैं। फिर चाहे उसको हम गार्डन में कर रहे हों या हम व्यावसायिक तौर पर खेती कर रहे हों, कहीं ना कहीं हमारी इन रोगों से काफ़ी अधिक हानि पहुंचती है। तो दोस्तों आज हम इसी पर जानकारी आपको देने जा रहे हैं। दोस्तों मेरा नाम है सतीश कुमार, आप देख रहे हैं एग्री एडवाइज। आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों वीडियो में जानकारी देने से पहले आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद बेल आइकन दबा करके ऑल नोटिफिकेशन कर दीजिए, जिससे जो भी हमारा वीडियो आए आप उसका सबसे पहले अपडेट देख सकें। तो दोस्तों आज हम जो बात करने वाले हैं tamatar me lagne वाले जो ठंडक के मौसम में ख़ास तौर पर रोग लगते हैं उनके बारे में। ये मुख्यतः तीन प्रकार के रोग ज़्यादा प्रभावित हमारी फसल को करते हैं। एक, टमाटर के पौधे का गलना या मुरझाकर सूख जाना। दूसरा रोग जो लगता है वो पत्तियों का सिकुड़ना, जिसको मोज़ेक रोग भी कहा जाता है। और तीसरा जो सबसे ज़्यादा हमारे टमाटर के पौधे को प्रभावित करता है उसका नाम है झुलसा। यह दो प्रकार का होता है, एक अगेती झुलसा और एक पिछेती झुलसा। तो इन तीनों बीमारियों की आप रोकथाम कैसे करेंगे, इसकी पूरी डिटेल से हम जैविक और रासायनिक तरीके दोनों बताने वाले हैं। सबसे पहला रोग टमाटर के पौधे का गलना या मुरझा करके सूख जाना, यह एक बहुत खतरनाक जीवाणु के द्वारा हमारे टमाटर के पौधे में फैलता है और पूरी फसल यानी पूरे पौधे को ख़राब करके दूसरे पौधे में भी बहुत जल्दी ये फैल जाता है और दूसरे पौधे पर अटैक करके उसको भी काफ़ी अधिक नुकसान पहुंचाता है, जिसका कारण है स्यूडोमोनास सोलेनेसी एरम नामक जीवाणु के द्वारा यह रोग फैलता है। और इस रोग के फैलने पर इसके लक्षण आपको स्पष्ट दिखाई पड़ जाएंगे। पहले पत्तियां मुरझाना शुरू होती हैं, उसके बाद पत्तियां धीरे-धीरे मुड़ जाती हैं, मुड़ने के बाद पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं और नीचे से पत्तियां सूखना चालू हो जाती हैं और धीरे-धीरे पौधा सूख जाता है। इसका बहुत सरल उपाय यही है कि जब भी यह आपके पौधे में रोग लगा दिखाई पड़े तो इसको आप निकाल करके बाहर कर दें और कहीं पर गड्ढे में दबा दें या जला करके नष्ट कर दें, क्योंकि इसके लिए कोई भी दवा कारगर साबित नहीं हुई है। तो सबसे अच्छा तरीका, लेकिन यदि आप लापरवाही करते हैं, अपने फसल से रोगग्रस्त पौधों को नहीं निकालते हैं, तो धीरे-धीरे यह जीवाणु जो है अन्य पौधों को भी नुकसान पहुंचाता है। तो इसलिए इस रोग को देखते ही आपको सतर्क रहने की आवश्यकता होती है।
अब दूसरा रोग जो हमने शामिल किया है पत्तियों का सिकड़ना यानी मोजेक रोग, यह काफ़ी घातक रोग है और यह एक वायरस के द्वारा फैलता है जिसका नाम है tomato स्पोडेट, इसको उकठा भी आप बोल सकते हैं। तो यह एक विषाणु जनित रोग है। इस रोग के लक्षण हमको दिखाई पड़ते हैं सबसे पहले पत्तियों पर कि पत्तियां ऐंठ जाती हैं और पत्तियां ऐंठ जाने पर धीरे-धीरे देखेंगे कि पत्तियां छोटी हो जाती हैं और इसमें काफ़ी सारी शाखाएं नीचे से जो शाखा निकलने के स्थान होते हैं वहां से बहुत ढेर सारी शाखाएं निकलती हैं और फूल तो आते हैं लेकिन फल नहीं बनते हैं और पौधा एकदम इसकी वृद्धि रुक जाती है यानी बढ़वार बिल्कुल रुक जाती है और धीरे-धीरे पौधा यह सूखने लगता है, कमज़ोर होने लगता है, दूसरे स्वस्थ पौधों को भी नुकसान पहुंचाता है। इसलिए इसको आप सबसे अच्छा उपाय है कि इन पौधों को आप बाहर निकाल दें, लेकिन इसके लिए आप कुछ उपाय भी कर सकते हैं। यदि जैविक तरीके से आप उपाय करना चाहते हैं तो जैविक तरीके में आप नीम का तेल या विवेरिया बैसियाना का इस्तेमाल कर सकते हैं। रोपाई से पहले आपको ट्राइकोडर्मा प्रयोग कर देने से काफ़ी अधिक फ़ायदा मिलता है और जैविक तरीके में इस प्रकार के आप उपाय कर सकते हैं। इसके साथ साथ रासायनिक तरीके से यदि आप खेती करते हैं तो रासायनिक तरीके में ये रोकथाम के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड छत्तीस प्रतिशत मात्रा वाली एक एम एल मात्रा एक लीटर पानी में मिला करके और छिड़काव कर देंगे। आठ दिन के बाद आप दोबारा छिड़काव कर देंगे तो इस रोग पर आप नियंत्रण कर पाएंगे। अब बात करते हैं तीसरे रोग के बारे में। तो तीसरा रोग हमने शामिल किया था झुलसा यानी अगेती और पिछेती, या दो प्रकार का होता है। दोनों रोग हमें इस समय यानी नवंबर से और जनवरी तक हमको देखने को अपने टमाटर के फसल में मिलते हैं। टमाटर के साथ साथ आपको आलू और मिर्च में भी लगे ये रोग दिखाई पड़ जाते हैं। यह रोग अधिक आर्द्रता यानी अधिक नमी जब वातावरण में होती है उस समय ज़्यादा हमारे पौधों को प्रभावित करते हैं। टमाटर में दोनों प्रकार के रोग लगते हैं, आलू में भी ये दोनों प्रकार के रोग लगते हैं। लक्षण आप देखेंगे टमाटर और आलू में तो आपको सेम नज़र आएंगे। तो सबसे पहले हम अगेती झुलसा के बारे में बता देते हैं थोड़ा। अगेती झुलसा के लक्षण जो हैं आपको पत्तियों पर धब्बे दिखाई पड़ेंगे, पत्तियों पर कालापन पछेती झुलसा में दिखाई पड़ेगा और धब्बे दिखाई पड़ने के साथ साथ गोल छल्ले से भी आपको पौधे पर दिखाई पड़ने लगते हैं। यह रोग जैसा कि हमने बताया कि अधिक ठंड होने पर ज़्यादा अधिक हमारी फसल को नुकसान पहुंचाता है और बहुत तीव्र गति से फैलता है, तो कभी-कभी पाँच से छः दिन में हमारी पूरी फसल को भी बर्बाद कर देता है। इसकी रोकथाम के लिए सबसे अच्छा उपाय यही है कि रोपाई, पौध रोपाई जब आप करने जा रहे हो तो रोपाई के पहले आप ट्राइकोडर्मा दो किलोग्राम मात्रा पचास किलो जो गोबर की सड़ी हुई खाद है उसमें मिला करके और आप एक एकड़ में डाल सकते हैं। यदि आप जैविक खेती करते हैं तो जैविक खेती के लिए बहुत अच्छा तरीका है, लेकिन यदि आप अपने गार्डन में एक दो पौधे, चार पांच पौधे लगाते हैं तो उसमें आप ट्राइकोडर्मा ना लें, तो आप जो घर की ताम्रयुक्त छाछ होती है उसको डाल करके और उसके बाद तीन चार दिन के बाद आप गमले में डाल करके इंतज़ार कर लीजिए, उसके बाद पौधे की रोपाई कर दें। और जब भी ठंडा मौसम आए तो रोग लगे या ना लगे, आप ताम्रयुक्त छाछ जो है तीन से चार दिन के अंतर पर अपने पौधे पर छिड़काव करते रहें, जिससे आप झुलसा रोग पर आसानी से नियंत्रण कर पाएंगे। यदि रासायनिक तरीके से इसकी रोकथाम की बात की जाए तो रासायनिक तरीके में भी आप इसकी रोकथाम के लिए ब्लाइटाक्स जो है पचास प्रतिशत की मात्रा, इसकी पंद्रह एम एल मात्रा पंद्रह लीटर में डाल करके प्रयोग कर सकते हैं। और दोबारा यदि आपको ये रोग दिखाई पड़ता है तो थोड़ी मात्रा बढ़ा करके और आप फिर से छिड़काव कर दें आठ से दस दिन पर, तो आप इस पर नियंत्रण आसानी से पा सकते हैं। लेकिन पिछेती झुलसा जो लगता है तो पिछेती झुलसा के लिए आपको ब्लाइटाक्स नहीं प्रयोग करना है, बल्कि मैंकोजेब आपको प्रयोग करना है। तो मैंकोजेब की दो से तीन ग्राम मात्रा लेकर के प्रति लीटर आपको छिड़काव कर देना है। लेकिन यदि नियंत्रण नहीं होता है या ज़्यादा प्रकोप आपकी फसल में लगा हुआ है तो इसकी मात्रा आप बढ़ा सकते हैं, यानी ढाई से तीन ग्राम मात्रा का छिड़काव कर दीजिए और आठ दिन के अंतर पर आपको दोगुनी मात्रा यानी पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव कर देना है। इस प्रकार से यदि ऐसे उपाय अपने टमाटर के पौधे में कर लेते हैं तो इस समय यानी ठंडक के मौसम में जो रोग लगते हैं सामान्य रूप से उन पर आप रोकथाम आसानी से कर पाएंगे और अपने टमाटर के पौधे से चाहे आप गार्डन में करते हो चाहे खेती करते हो अच्छी उपज ले पाएंगे। उम्मीद है आपको इस जानकारी से कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नई जानकारी में, तब तक के लिए दोस्तों दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।